हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और ये जो वीडियो सीरीज़ चल रही है इसमें हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस की। पिछले कुछ लेक्चर्स से हम इंडिफरेंस कर्व एनालिसिस के बारे में पढ़ रहे हैं और फिलहाल जो टॉपिक चल रहा है that is properties of indifference curves. तो आज हम फोर्थ प्रॉपर्टी की बात कर रहे हैं। फोर्थ प्रॉपर्टी क्या कहती है? फोर्थ प्रॉपर्टी ये कहती है कि हायर इंडिफरेंस कर्व्स जो हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं हायर लेवल्स ऑफ सेटिस्फैक्शन। ठीक है, अब इसको हम प्रूव कैसे करेंगे या किस तरह से हम दिखाएंगे, let us take a look at the diagram. So ये हमारा इंडिफरेंस कर्व है IC1, और इस IC1 पे मान लो ये हमारा पहला पॉइंट है पॉइंट के। ठीक है, पॉइंट के पे इतनी तो हम चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहे हैं और इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस। ठीक है, अब हम लेते हैं एक दूसरा इंडिफरेंस कर्व। मान लो ये है इंडिफरेंस कर्व नंबर 2। ठीक है, अब इंडिफरेंस 2 पे या तो हम इस डायरेक्शन में आगे बढ़ जाएं और पॉइंट L पर पहुंच जाएं। इस पॉइंट पर हमारी चॉकलेट्स की कंजम्पशन तो लगभग सेम है, है ना। पॉइंट L पर चॉकलेट्स की कंजम्पशन तो सेम है, पर पिज़्ज़ा की कंजम्पशन बढ़ गई, यानी कि हमारे यूनिट्स कंज्यूम्ड इंक्रीज़ हो गए। और क्योंकि यूनिट्स कंज्यूम्ड इंक्रीज़ हुए हैं, यूटिलिटी भी बढ़ गई। ठीक है, अब मान लो कंज्यूमर को L पॉइंट पे नहीं आना है, बट समवेयर किसी और लेवल पर इंडिफरेंस कर्व 2 पर, मान लो कंज्यूमर इस पॉइंट पे आ गया, है ना, ये पॉइंट है N। ठीक है, N पॉइंट पे कंज्यूमर इतनी चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस। लिख लें, पॉइंट N पर चॉकलेट्स की कंजम्पशन बढ़ गई एंड पिज़्ज़ा स्लाइसेस की कंजम्पशन सेम रही। क्योंकि अब यूनिट्स कंज्यूम ज़्यादा हैं तो यूटिलिटी भी ज़्यादा होगी, है ना। अब अगर हम थोड़ा ध्यान से देखें तो पॉइंट L और पॉइंट N ये दोनों IC2 पर लोकेट करते हैं। नॉट दैट कि सिर्फ L और N पर ही कंज्यूमर को ज़्यादा यूटिलिटी मिलती है। अगर वो कोई और पॉइंट ले ले, मान लो कंज्यूमर इस पॉइंट पर है, इस पॉइंट को हम नाम देते हैं K। ठीक है, सो पॉइंट K पे इतनी चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है और लगभग इतनी पिज़्ज़ा स्लाइसेस कंज्यूम कर रहा है। ये भी हम लिख दें, पॉइंट के पर चॉकलेट की कंजम्पशन भी बढ़ गई, पिज़्ज़ा स्लाइसेस की कंजम्पशन भी बढ़ गई, यूनिट्स कंज्यूम्ड इंक्रीज़ हो गए और इसीलिए यूटिलिटी भी इंक्रीज़ हो गई। ठीक है, ये जो सिस्टम है इसे हम बोलते हैं मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस। ठीक, मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस पे आपको मेरे INSTAGRAM चैनल पर एक रील मिल जाएगी, आप उसे वहाँ देख करके समझ सकते हैं कि मोनोटॉनिक प्रेफरेंसेस क्या होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या आ रहा है? मॉरल ऑफ द स्टोरी ये है कि जैसे ही हम एक हायर इंडिफरेंस कर्व पे होंगे, हमारे पास ज़्यादा यूनिट्स होंगे कंज्यूम करने के लिए और इसीलिए यूटिलिटी यानी कि लेवल्स ऑफ सेटिस्फैक्शन भी हायर होंगे। एक बार और ट्राई करके देख लेते हैं। एक और इंडिफरेंस कर्व हम बना लेते हैं, इसे हम बोलते हैं इंडिफरेंस कर्व 3। मान लो इस इंडिफरेंस कर्व पे ये पॉइंट है जो कि है पॉइंट जे। ठीक है, अब पॉइंट जे पे कंज्यूमर इतनी सारी चॉकलेट्स कंज्यूम कर रहा है इक्विवेलेंट टू सी थ्री और पी थ्री जितनी pizza slices. Now compare to point N, K and L, consumer J पर ज़्यादा चॉकलेट्स और ज़्यादा पिज़्ज़ा स्लाइसेस दोनों ही ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है। सो आई सी थ्री पे जो लेवल ऑफ सेटिस्फैक्शन है वो ज़्यादा होगी कंपेयर्ड टू आई सी टू। ठीक है, सो कैसे लिखेंगे? Level of satisfaction at I C one would be lesser than IC2 and level of satisfaction on IC2 would be less than IC3। ठीक है, सो ये क्यों हो रहा है? बिकॉज जैसे जैसे कंज्यूमर आईसी कर्व पे ऊपर मूव करता चला जाएगा वैसे वैसे उसके number of units consumed increase होते चले जाएंगे। इसीलिए higher indifference curves will always represent higher levels of satisfaction. इस कॉन्सेप्ट में एक कॉन्सेप्ट और बनकर के आता है जिसे हम बोलते हैं इंडिफरेंस मैप। इससे रिलेटेड भी आपको मेरे INSTAGRAM चैनल पर रील मिल जाएगी, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं एंड स्टडी कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि जैसे ये सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी। ठीक है, जो मेरे चैनल पे रेगुलर वीडियोस देखते हैं उन्हें पता होगा कि मैं हर रोज़ एक क्विज़ क्वेश्चन रिलीज़ करती हूँ। आप सबसे ये एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप अपनी नॉलेज टेस्ट करना चाहते हैं, आपको कितना समझ में आता है कितना नहीं आता है, उस एक क्विज़ क्वेश्चन को आप ज़रूर आंसर करें। ठीक है, I will see you in another video. Bye now, take care.